नमस्कार दोस्तों, kamyabitak यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर स्वागत है। हमने पिछली वीडियो में आपको बता दिया था कि जल्दी ही हरियाणा में ग्रुप डी और ग्रुप डी और ग्रुप सी के रिक्त पद भरने का नोटिफिकेशन आने वाला है। ऐसा ही हुआ। और कब तक ये भर्ती होंगी, क्या ये नए पद हो सकते हैं? हरियाणा में ग्रुप सी और ग्रुप डी के नए पदों को भरने के लिए काम शुरू कर दिया है। ग्रुप सी और ग्रुप डी के बकाया पदों को कब तक भरा जाएगा और क्या नए रिक्त पद भी निकल सकते हैं, देख लो सभी और वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। तो हरियाणा सरकार ने ग्रुप सी और ग्रुप डी के नए पद भरने के लिए काम शुरू कर दिया है। ग्रुप सी और ग्रुप डी के बकाया रिक्त पदों को आग्रह hssc को भेजने के निर्देश दिए हैं। पहले ही हो चुके सीईटी के तहत ही इन पदों को भरा जाएगा। हरियाणा सरकार ने लोकसभा चुनाव में पाँच सीटें हारने के बाद सरकार के नए रिक्त पदों पर भर्ती करने के लिए काम शुरू कर दिया है। ग्रुप सी और ग्रुप डी के जिन पदों पर पहले से ही भर्ती प्रक्रिया चल रही है, उससे अलग ग्रुप सी और ग्रुप डी के बकाया रिक्त पदों को भरने की कवायद शुरू कर दी है। सरकार ने विभागों, वार्डों, निगमों को पत्र भेजकर कहा है कि ग्रुप सी और ग्रुप डी के रिक्त पदों का आग्रह पत्र हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के पास भेजे। इन नए पद पदों पर भर्ती पहले से हो चुकी है, सीईटी के अनुसार ही होगी। सुन लीजिए, जो सीईटी के अनुसार ये भर्ती प्रक्रिया की जाएगी, जो पिछला सीईटी हो चुका है। अभी तक ग्रुप सी के लिए एक और ग्रुप डी के लिए एक सीईटी हो चुके हैं। ग्रुप डी और ग्रुप सी के लिए ग्रुप सी और ग्रुप डी, सी और डी के लिए एक ही सीईटी हो चुका है। जब तक दूसरा सीईटी नहीं हो जाता तब तक रिक्त पदों पर भर्ती इसी सीईटी के अनुसार की जाएगी। गौरतलब है कि ग्रुप सी और ग्रुप डी के लगभग साठ हज़ार पद, लगभग साठ हज़ार पदों पर भर्ती प्रक्रिया चल रही है, मगर ग्रुप सी की लगभग पाँच हज़ार और ग्रुप डी की भी लगभग पाँच हज़ार नए रिक्त पदों का आग्रह और hssc को भेजा जा सकता है। तो ग्रुप सी और ग्रुप डी के दोनों के पाँच पाँच हज़ार नए पद रिक्त स्थान फार्म जल्द ही निकल सकता है। मैंने आपको पिछली वीडियो में आपको पहले ही बता दिया था कि जल्द ही ग्रुप सी और ग्रुप डी के फार्म निकल सकते हैं। एक दो दिन का ही समय जा रहा है, लास्ट बीस बीस जून तक, बीस जून तक ये फार्म निकल जाएंगे और जैसे ही फार्म निकलेंगे आपको आग्रह कर दिया जाएगा। लेकिन अब मैं आपको बता देता हूँ कि सीईटी जो पुराना सीईटी हुआ है उसके आधार पर ही ग्रुप सी और ग्रुप डी के पद आयोजित किए जाएंगे, रिक्त पद आयोजित किए जाएंगे, निकाले जाएंगे। लेकिन सीईटी क्वालिफाई किया जाए, यह सोशल मीडिया पर चला गया एक अभियान है जो ट्रेंडिंग में चल रहा है।
इसके बारे में बात कर देते हैं, क्या नया सीईटी हो सकता है या सभी को इसमें शामिल किया जा सकता है। हरियाणा में उन युवा बेरोजगारों ने बुधवार को सोशल मीडिया पर अभियान चलाया, आग्रह किया कि सीईटी को क्वालिफाई किया जाए। दिन भर यह ट्रेन में भी रहा। इन युवाओं की तरफ से बनाए गए संगठन के लीड कर रहे हैं रविंद्र मलिक ने बताया कि सभी यु, युवा बेरोजगार चाहते हैं कि सीईटी को क्वालिफाई किया जाए, सीईटी को सीईटी को क्वालिफाई किया जाए और सभी को इस भर्ती में शामिल किया जाए। यह मांग लगातार सरकार से पहले भी की गई थी, अभी तक सरकार पर इस सरकार ने इस पर ध्यान नहीं दिया है। सरकार जब भी सीईटी नीति में संशोधन करे इसे क्वालिफाइड नेचर बनाया जाना चाहिए। अभी तक सीईटी स्कोर के अनुसार कुल पदों को चार गुना को शॉर्ट लिस्ट कर नॉलेज टेस्ट लेने का प्रावधान है। तो आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सबसे तेज़, सबसे फास्ट और सबसे विश्वसनीय जानकारी के लिए kamyabitak यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। वीडियो को आप अपने दोस्तों के पास प्लीज़ शेयर कर दीजिए और कमेंट कीजिए कि वीडियो आपको अच्छी लगी या नहीं लगी। तो मैं आपको फिर कहता हूं कि हम आपको सबसे लेटेस्ट, सबसे फास्ट जानकारी देते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। जय हिंद, जय भारत। अभी की वीडियो में इतना ही।